Welcome back friends to the IT Guru, myself Shivam. और आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं बात करूंगा Antivirus सॉफ्टवेयर को लेके। जी हाँ, Mobile Antivirus सॉफ्टवेयर के बारे में बात करूंगा। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों इंटरनेट तो हम सभी का काम में लेते हैं, चाहे वो कंप्यूटर में हो और चाहे मोबाइल में हो। और ऐसे में दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं कि कहीं हमारा वायरस आ जाता है कंप्यूटर में या फिर हमारे पॉपअप्स आ जाते हैं क्रोम में, और जिनको हमें रिमूव करना उतना ही डिफिकल्ट हो जाता है। और इसी ऐसे में अगर बात करें मोबाइल की, तो आजकल दोस्तों मोबाइल बहुत ही वाइडली यूज हो रहा है। और लगभग दोस्तों पीसी तो बहुत ही कम, क्योंकि एक जमाने में ऐसा होता था कि लोग पीसी पे ही ज्यादा नेट चलाते थे, लेकिन आजकल बड़े से बड़ा काम भी आपका मोबाइल में होने लगा है। और इसके चलते दोस्तों आपका जो मोबाइल है उसमें भी वायरसेस के खतरे बने रहते हैं हमेशा। आपके जो मालवेयर हैं और वायरसेस हैं, इन सब के खतरे हमेशा मोबाइल में बने रहते हैं। तो आज हम एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही अच्छी है दोस्तों। अगर मोबाइल वो एक क्रॉस प्लेटफॉर्म है, उसका जो सॉफ्टवेयर है दोस्तों वो आपको विंडोज के लिए भी मिल जाएगा, प्ले स्टोर के लिए भी मिल जाएगा, मैकबुक के लिए भी मिल जाएगा, आईओएस के लिए भी मिल जाएगा। मीन्स एक पूरा क्रॉस प्लेटफॉर्म है उसका। और इस ऐप का नाम है दोस्तों malwarebytes. तो आइए हम अपने Android मोबाइल में देखते हैं कि ये ऐप कैसे काम करता, करता है और आप कैसे अपने जो फोन है उसको आप प्रोटेक्शन दे पाएंगे इस ऐप के जरिए।
सो गाइस, अभी हम हैं अपने प्ले स्टोर में और यहाँ हमें Antivirus को सर्च करना है और डाउनलोड करना है। तो यहाँ पे देखिए, आ, हम टाइप करेंगे malwarebytes, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पे आपका जो सेकंड नंबर पे है malwarebytes security virus cleaner anti malware, इसको आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसकी जो रेटिंग है वो 4.3 है और काफ़ी अच्छे इसको रिव्यूज़ भी मिले हैं। तो I hope कि आपको ये पसंद भी आएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इंस्टॉल कर लेंगे इसे। तो इंस्टॉल पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और ये हमारा इंस्टॉल होने लगा। तो यहाँ पे आप इसमें इसका जो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पढ़ के ये पता लगा सकते हैं कि इसमें क्या-क्या फीचर आपको मिलेंगे और कैसे ये आपका काम करता है। तो अभी मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे हमारा जो malwarebytes सिक्योरिटी ऐप है वो डाउनलोड हो रहा है। और यहाँ पे हमारा जो मालवेयर बाइट है वो पूरी तरीके से डाउनलोड हो गया है, तो इंस्टॉल भी हो गया है। अब हम इसे ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो मालवेयर बाइट का जो फर्स्ट इंटरफेस है मोबाइल का वो कुछ ऐसा आएगा। थोड़ी देर आपको वेट करने पे आपको एक गेट स्टार्टेड एक ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आपको स्टार्ट करना है। और उसके बाद आपसे ये परमिशन मांगेगा जिसमें स्टोरेज एंड फाइल्स का होगा और एसएमएस का होगा। मीन्स ये दो परमिशन आपको देने हैं क्योंकि इन्हीं में से वो जो मालवेयर है उन सबको डिटेक्ट करेगा, वायरसेस जो आते हैं। तो हमें इसको परमिशन देनी है।
और यहाँ पे परमिशंस को अलाउ करना है, तो मैंने दोनों परमिशन एक्सेप्ट कर ली हैं। अभी देखिए इसमें बोल रहा है कि क्रिटिकल इश्यूज फाउंड, ठीक है। तो हम देख लेते हैं कि हमारा क्रिटिकल इश्यूज क्या है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि हमेशा आप पहली बार हो तो फुल स्कैन जरूर कर लें। तो यहाँ पे मैं रन फुल स्कैन कर, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा स्कैन है वो रेडी हो गया है और यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि नाउ स्कैनिंग, ठीक है। और ये अभी प्ले स्टोर को स्कैन कर रहा है, मीन्स उसके अंदर जो वायरसेस हैं और जो मालवेयर्स हैं तो उसके अंदर स्कैन कर रहा है। हालांकि ये गूगल का अपना ऑफिशियल यहाँ पे हो ही नहीं सकता क्योंकि गूगल का सिक्योरिटी पैच भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो फिलहाल के लिए ये सभी ऐप्स को स्कैन करेगा, देन आफ्टर आपको रिजल्ट देगा। तो अभी हम वेट करते हैं और यहाँ पे देखिए ये आपकी टाइमिंग चल रही है और यहाँ पे फाइल्स जो स्कैन हो जाएंगी उसकी डिटेल रहेगी और यहाँ पे जो ऐप्स हैं जो स्कैन हो जाएंगी उनकी डिटेल रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम वेट करते हैं कि जब तक ये स्कैन होता है।
तो यहाँ पे गाइज आप देख सकते हैं कि इसने लगभग 300 फाइल स्कैन की हैं और लगभग नौ हज़ार छः सौ उन्नासी फाइल्स स्कैन की हैं और जो टाइम लगा है इन सबको स्कैन करने में वो है 50 सेकंड का। आप में पहली, अगर आप पहली बार करेंगे तो आप में हो सकता है कि थोड़ा सा टाइम भी ले ले, क्योंकि डिपेंड करता है कि आपकी फ़ाइल स्कैनिंग कितनी, कितनी है। आई मीन डिपेंड करता है कि आपकी फ़ाइल कितनी है और ऐप्स कितने हैं, तो आप में थोड़ा स्लो भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो बार इसको रन किया था, तो यहाँ पे 19 दिसंबर यहाँ पे जो कितने बजे मैंने स्कैन किया वो सारी रिकॉर्ड्स यहाँ पे नीचे आपको देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। अब इसके चलते हैं डैशबोर्ड में, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे डैशबोर्ड है, ठीक है। ये है आपका डैशबोर्ड, मीन्स यहाँ पे जो आपकी छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स रहेंगी उनकी आपकी नोटिफिकेशन आपको डैशबोर्ड में यहाँ पे मिलेगी। यहाँ पे देखिए इनेबल डिवाइस एडमिनिस्ट्रेशन करने के लिए कह रहा है, तो मैं अभी इनेबल नहीं कर रहा हूँ। ये मेरे कुछ इशूज़ हैं जो इसने फाइंड किए हैं, तो अभी मैं इसमें कुछ नहीं करूँगा और चलते हैं आपको और इसकी सेटिंग बताते हैं। देखिए यहाँ पे आपको स्कैनर मिल जाता है, यहाँ से आप डायरेक्ट स्कैन को जो रन कर सकते हैं। और यहाँ पे सिक्योरिटी में ही आपको सिक्योरिटी ऑडिटोरियम मिल जाता है, सिक्योरिटी ऑडिट है। और इसमें देखिए आपको डेवलपमेंट मोड जो है वो आपका इनेबल है, ठीक है। यहाँ पे आपको डिवाइस पिन पैसठ पासवर्ड, ठीक है, इस डिवाइस का जो पिन और पासवर्ड है आपको उसे चेंज करने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे नोट आ रहा है कि the next screen is Android system screen containing device wide settings, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी डू नॉट शो अगेन करूँ, यहाँ से डायरेक्ट आप डिवाइस के उसमें पिन में जा सकते हैं और यहाँ पे देखिए आपको जो डिवाइस की सेटिंग है वो आप डायरेक्ट यहाँ से हैंडल कर सकते हैं। दूसरी बात, यहाँ पे डिवाइस इंक्रिप्शन का ऑप्शन दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप सिक्योरिटी सेटिंग में ही जाके पहुँचेंगे, ठीक है। और ये है आपका गूगल प्ले प्रोटेक्ट, जो गूगल प्ले ऐप है वहाँ जो है उसका भी प्रोटेक्शन इसको इनेबल है, इसमें ऑटोमेटिक आप इसको डिसेबल भी कर सकते हैं। तो ये अच्छी बात है कि गूगल का जो अपना सिक्योरिटी है वो तो फाइंड करेगा ही करेगा, और साथ में ये ऐप भी आपको मदद करेगा
मालवेयर और वायरसेस फाइंड करने में जो ऐप्स में होते हैं। यहाँ पे देखिए कॉल प्रोटेक्शन जो अभी बीटा वर्जन में है, तो आप अगर चाहें तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। मीन्स जो स्पैमर्स हैं जो आपको कॉल करके परेशान करते हैं, जो स्कैमर्स हैं तो और जो फ्रॉडमेंट वाले कॉल्स हैं, उन सब की जो नोटिफिकेशन है, जो कॉल आएगी तो ये एप्लीकेशन उस आपको तुरंत दिखाएगा कि जैसे अगर कोई स्कैमर आपको कॉल कर रहा है तो आ, उसकी जो नोटिफिकेशन है वो कॉल कहाँ से कर रहा है वगैरह वगैरह। तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन सारी आएंगी। फिर हम बात करते हैं यहाँ पे ऐप मैनेजर की। तो यहाँ पे देखिए योर ऐप्स है, यहाँ पे हमारे जितने भी इसके अंदर जो इंस्टॉलेड ऐप हैं, recently used app, just like कि आपकी ऑफिशियल सेटिंग में जो ऐप सेटिंग रहती है बिल्कुल सेम उसी प्रकार की सेटिंग आपको यहाँ पे मिलती है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए प्राइवेसी ऑडिट है, ठीक है, यानी ये जितने भी ऐप है उसको स्कैन करेगा और उन, उनमें प्राइवेसी में जो हार्म हो कर रहा है कोई भी, आई I mean mean, जो वायरस है या फिर मालवेयर है जो प्राइवेसी में कोई दिक्कत कर रहा है तो वो इसे स्कैन करेगा। तो यहाँ पे देखिए जो आपकी प्राइवेसी स्कैन हो चुकी है। और यहाँ पे देखिए आपका हैव नेटवर्क एक्सेस, तो नेटवर्क एक्सेस जो ऐप कर रहे हैं वो एक सौ तिरासी है, ठीक, वन एटी थ्री। और जो स्टोरेज एक्सेस कर रहे हैं वो वन सिक्सटी फाइव ऐप्स हैं। और जो आपके पर्सनल इन्फॉर्मेशन को रीड कर रहे हैं वो वन फोर्टी थ्री ऐप्स हैं। और हम सिंपली यहाँ पे क्लिक करके देख भी सकते हैं कि वो कौन-कौन से ऐप्स हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम हर ऐप को मॉनिटर कर सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन या तो यहाँ पे हम हर चीज़ पता कर सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा पर्सनल इन्फॉर्मेशन है या फिर जो अकाउंट डिटेल है, मतलब कौन सी ऐप आप क्या-क्या आपकी एक्सेस कर रही है, उन सब की आप जानकारी यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखिए जनरल में आपकी कुछ सेटिंग दी गई है जहाँ पे ये प्रीमियम फीचर है। प्रीमियम फीचर इस समय इनेबल है क्योंकि एक्चुअली मेरा जो है वो थर्टी डे का ट्रायल था, तो अभी यहाँ पे मेरा ट्वेंटी नाइन डेज़ अभी लेफ्ट है। Automatically scan for malware and bad apps, तो मैं तो यहाँ पे detect ransomware before it can lock your phone. आपकी आ, मो, आपके मोबाइल में रैंसमवेयर के आने से पहले ही वो उसे डिटेक्ट कर लेगा, ठीक, आपका मोबाइल लॉक नहीं होने देगा और वो डिटेक्ट करके उसे डिलीट कर देगा, ठीक। Block calls for scammers only available for phones, ठीक है। ये वाला जो फीचर है दोस्तों ये सिर्फ फ़ोन के लिए अवेलेबल है और जो मतलब कॉल्स जो होती हैं उनको आपको ब्लॉक करने के जो स्पैमर्स हैं। Crashes spyware that invades your privacy, और जो स्पाईवेयर होते हैं उनको भी जो क्रैशेस कर देते हैं उनको भी ये जल्दी से पकड़ लेगा जो प्राइवेसी को आपके हार्म करते हैं। Alert you to malicious website means जो आपकी जहाँ पे वेबसाइट में जो मालवेयर वगैरह छुपे होते हैं, आप गलती से और पॉपअप वगैरह आ जाते हैं, वो उन वेबसाइटों को आपकी ये ब्लॉक कर देगा। Identifies malicious link in the message only available for, ये भी जो फीचर है वो फ़ोन के लिए अवेलेबल है, यानी कि हमने व्हाट्सएप पे किसी को मैसेज भेजा या फिर मैसेज के थ्रू किसी को लिंक भेजी तो उस लिंक में क्या मालवेयर आता है या फिर क्या मालिशियस है वो तुरंत इसको स्कैन कर, कर देगा। तो बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पे देखिए नीचे आपको ईयरली और मंथली के पैकेज बताए गए हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ये सब आप ले सकते हैं।
और उसके बाद हम यहाँ पे बैक जाएंगे और यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखिए सिक्योरिटी न्यूज़ आपको मिलता है, जहाँ पे आपको वर्ल्ड वाइड सिक्योरिटी न्यूज़ आती रहती हैं, जो हैकिंग के बारे में है और वगैरह वगैरह, क्रिमिनल लॉज हैं और इन सब की देखिए आपको जो न्यूज़ हैं वो आपको डेली मिलती हैं। यहाँ पे अदर में चले जाएंगे तो आपको कुछ और एक्स्ट्रा न्यूज़ आपको मिल जाती है पढ़ने के लिए। बहुत अच्छी बात है, आपको ऐप के साथ में एक अच्छी न्यूज़ मिल जाती है। और इसके बाद हमारे पास जो अगला है वो है सेटिंग। देखिए सेटिंग में यहाँ पे स्कैनिंग के लिए आपको ऑप्शन दिया जाता है। स्कैनिंग में देखिए स्कैन आफ्टर रिबूट मीन्स जब आपका फ़ोन रिबूट हो तो उसके बाद ये फिर स्कैन करे, तो अगर आपको परमिशन इनेबल कर देंगे तो हो जाएगा। स्कैन आफ्टर अपडेट, अपडेट के बाद भी स्कैन करे, मतलब कोई ऐप्स है जो आप अपडेट कर दिए हो उसके बाद भी अपडेट करे तो ठीक है, आप इसको इनेबल रखिए। Use deep scanner during full scan, अगर आप डीप स्कैनिंग लगा देंगे तो मतलब ये बहुत ही लेट लेगा। और ये प्रोसीजर ऐसा होता है कि मतलब इसमें हर एक जो मतलब अभी आप जो हमने स्कैनिंग आपको दिखाई थी वो स्कैनिंग इतनी रिलायबल नहीं है, वो इतना अच्छे से नहीं फाइंड कर सकते, लेकिन अगर आप डीप स्कैनिंग इनेबल कर देंगे तो जल्दी से फाइंड कर लेगा, ठीक है। और बहुत सारे जो मालवेयर वायरसेस और स्पैम्स हैं जो आपके मोबाइल में रहती हैं सभी को वो फाइंड कर लेगा। उसके बाद आती है दोस्तों पावर सेविंग स्कैन, ठीक। अगर आप बैटरी आपकी लो है और आप पावर सेविंग मोड में स्कैन करना चाहते हैं तो उसके लिए इनेबल कर सकते हैं। Perform scans during charge only, अगर आप फ़ोन चार्जिंग पर लगा देते हैं तो आप परफॉर्म कर सकते हैं स्कैनिंग का, यहाँ पे इसको इनेबल करने के लिए रहा है। और यहाँ पे शेड्यूल्स स्कैन्स हैं, अगर आपको शेड्यूलिंग करनी है कि आपका फ़ोन 10 से 12 बजे के बीच में स्कैन हो रोज़, तो यहाँ पे आप वो सब लगा सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर. और यहाँ पे देखिए प्रोटेक्शन में भी आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको रियल टाइम प्रोटेक्शन तो मिल ही जाता है। अगर आप इसे डिसेबल कर देंगे तो रियल टाइम में हट जाएगा। मीन्स हम अगर कोई एप्लीकेशन तुरंत डाउनलोड करते हैं तो हमें मैनुअली जाके उसे स्कैन करना पड़ेगा, ना कि रियल टाइम प्रोटेक्शन में होगा। तो हाँ, आप हमेशा रियल टाइम प्रोटेक्शन को ऑन करके रखें। यहाँ पे एंटी एंटी रैंसमवेयर प्रोटेक्शन जो कि ए आर पी के नाम से जाना जाता है वो भी आपका इनेबल्ड है, अच्छी बात है। अगर आप इसको डिसेबल कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक जो रैंसमवेयर है उसको नहीं फाइंड करेगा, मीन्स आपका रैंसमवेयर आ जाएगा उसके बाद ही फाइंड कर पाए, तो इसे हमेशा इनेबल रखिए, ठीक है। Scan link sent via S M S, अगर आपको लगता है कि जो आपकी लिंक्स आती हैं उसमें अगर आ, कोई स्पैम है या फिर कोई मालवेयर अगर फंसा है तो आप सोचते हैं कि उस लिंक को मैं कैसे पता लगाऊँ, तो आप यहाँ पर इनेबल कर दीजिए और ये तुरंत पता कर लेगा। अगर आप सेफ ब्राउजिंग स्कैनर इनेबल करते हैं तो जो यहाँ पे जो हमारा ब्राउजिंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी सेफ़ होगा, तुरंत फाइंड कर लेगा आपको कौन सी वेबसाइट खोलनी है कौन सी नहीं खोलनी है, तो अच्छी बात है। और यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन पैन का भी आपको मिलता है, तो आप नोटिफिकेशन में जाके और यहाँ पे देख सकते हैं कि स्कैन रिजल्ट का आपको नोटिफिकेशन मिले, आरटीपी का जो रियल टाइम प्रोटेक्शन अभी मैंने बताया उसका आपको नोटिफिकेशन मिले। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, आप अपने नीड के हिसाब से आप इसे सेट कर सकते हैं। और ये आपका जो रहा, यहाँ पे देखिए लास्ट में शेयर का ऑप्शन भी मिला है, तो आप इस ऐप को मीन्स शेयर कर सकते हैं दूसरों से। और यहाँ पे अबाउट सेक्शन में आप जाके ये देख सकते हैं कि जो हेल्प सेंटर है, अगर आपको कोई फीडबैक देना है या फिर लाइसेंस एंड एग्रीमेंट आपको पढ़ना है, प्राइवेसी एंड पॉलिसी इनकी क्या है, और ऐप को रेटिंग वगैरह दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ऐप का आपको वर्जन मिल जाएगा, तो ऐप वर्जन 3.50.5 है और मालवेयर डेटाबेस आपको मिल जा रहा है और कॉल ब्लॉकर डेटाबेस आपको मिल रहा है, फिशिंग डेटाबेस मिल रहा है। तो बहुत अच्छी बात है कि सारी जानकारी जो है वो आपको यहाँ पे मिल रही है।
आई होप दोस्तों कि malwarebytes के बारे में पूरी गाइड आपको मिल गई होगी और प्लीज़ आप इसे डाउनलोड करिए। और मैं जेन्युइनली बता रहा हूँ कि बहुत अच्छा ऐप है ये, पीसी के लिए भी बहुत अच्छा ऐप है। मैंने पीसी में भी इसे यूज किया है, लगभग मैंने एक महीने यूज किया है। बहुत ही अच्छा ऐप है दोस्तों, आप इसे जरूर डाउनलोड करिए और इसका जो एक्सपीरियंस है वो हमें बताइए कमेंट में कि कैसा रहा आपका यूज करने के बाद। और दोस्तों अगर कोई आपका सुझाव हो तो आप मुझे कमेंट्स में दे सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि मैं यहाँ पे ऐसे ऐप रिव्यूज लेके आता रहता हूँ।